मनी लांडरिंग से जुड़े मामले में आरोपी पंकज मिश्रा की होटवार जेल में अचानक तबियत बिगड़ गई। तबियत बिगड़ने के बाद उन्हें इलाज के लिए दिल्ली के एंस अस्पताल में रेफर किया गया। इससे पहले पंकज मिश्रा रिम्स में भी एडमिट हुए थे। पैंक्रियाज में समस्या से पीरित होने के कारण पंकज की तबियत काफी दिनों से खराब थी। पंकज मिश्रा को पिछले कई दिनों से जेल अस्पतालों में इलाज चल रहा था। अचानक तबियत बिगड़ने बाद जेल अस्पताल ने आन अनफानन में उन्हें दिल्ली भीजा गया। में भरती करा दिया था वहीं तबियत ज़्यादा खराब होने पर रिम्स मेडिकल बोर्ड ने उन्हें बहतर इलाज के लिए दिल्ली भेजने की अनुशन साथ कुछ दिन पहले ही की थी अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले